अरे कबीर, तू दूद लेने नहीं गया? तो कबीर बोले, स्वामी जी, ये गाय पहले घास खाएगी, तभी तो दूद देगी? तो रामानन्द बोले, अरे ये गाय तो मरी हुई है, ये घास कैसे खाएगी? तो कबीर बोले, स्वामी जी, ये गाय तो आज मरी है, जब आज मरी गाय घास नहीं खा सकती, तो आपके सौ साल पहले मरे पीतर, खीर कैसे खाएंगे? ये सुनते ही रामानन्द जी मौन हो गये, उन्हें अपनी भूल का एहसास हुआ. माटी का एक नाग बना के पूजे लोग लुगाया, जिन्दा नाग जब घर में निकले, ले लाठी धमकाया. जिन्दा बाप कोई न पूजे, मरे बाद पूजवाया, मुठी भर चावल लेके कव्वे को बाप बनाया. ये दुनिया कितने बावरी है, जो पत्थर पूजे जाए, घर की चकिया कोई न पूजे जिसका पीसा खाए. संत कबीर का ये दोहा है, और इसका भावार्त ये है कि जो जीवित है उनकी सेवा करो, वो ही सच्ची शरदभी है और श्राद भी.